2013 में एक अमेजिंग मूवी आई थी जिसका नाम था Pacific Rim. 2018 में उसकी सेकंड पार्ट आई जिसका नाम था Pacific Rim अपराइजिंग। दोनों ही एक्शन पैक्ड मूवी थी with monster sized kaijus getting their ass kicked by monster sized Jaegers. मगर इन दोनों मूवीज के बाद में मैं रियली इंतजार कर रहा था कि जल्द से जल्द इसकी तीसरी पार्ट आए, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं आई। मगर ऑल thanks to Netflix की भले ही इसकी तीसरी मूवी नहीं आई, बट तीसरी मूवी के तौर पर एक तरीके से इसका सीरीज लॉन्च किया गया, वो भी नेटफ्लिक्स के द्वारा, जिसका नाम है Pacific Rim the Black. Hello hi नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं featflix. और दोस्तों ये सीरीज और ढेर सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है। मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपए में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एचडी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपए में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कांटेक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए featflix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Pacific Rim the Black season one ये रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में नेटफ्लिक्स पर 4 मार्च 2021 को। इसका पहला सीजन कंसिस्ट करता है मात्र सात एपिसोड का, हर एक एपिसोड लगभग 30 मिनट के हैं, तो ओवरऑल सीजन वन को आप मात्र साढ़े तीन घंटे में देख सकते हैं। स्टोरी इस सीरीज की चालू होती है Pacific Rim और Pacific Rim अपराइजिंग मूवीज के बाद में। तो ये बहुत ही जरूरी है कि आपने मूवी के दोनों ही पार्ट देखे हो, वरना कहीं ना कहीं ये सीरीज देखने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। ये सीरीज शुरू होती है ऑस्ट्रेलिया में, जहां पर काइजू इन्वेजन के पांच साल बाद एक भाई और बहन निकल पड़ते हैं अपने माँ बाप को ढूंढने एक येगर में। तो क्या ये अपने माँ बाप को ढूंढ पाएंगे और किन किन काइजूस के साथ इनका सामना होगा, और अगर होगा तो क्या ये दोनों उसका सामना करके उन्हें खत्म कर पाएंगे या नहीं। कुछ इसी स्टोरी पर नए नए काइजूस, माइंड ब्लोइंग एक्शन और एडवेंचर से एक्सप्लोर करती है सीरीज, जिसका नाम है Pacific Rim the Black season one.
Wrong advice. Together. We keep going!
Our turn to fight.
And if we're lucky, we'll survive the day.
Go, go, go!
First things first, ये सीरीज एक तरीके से सरप्राइज था मेरे लिए, क्योंकि मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि Pacific Rim की एक एनिमेटेड सीरीज आ रही है, और ये तो बिल्कुल भी नहीं पता था कि मूवी के स्टोरी को ये लोग सीरीज के द्वारा आगे कंटिन्यू करेंगे। तो जैसे ही पता चला देखने लगा and I was not disappointed, I love the series. सबसे पहली बात, सीरीज की सीजीआई एनिमेशन एक नंबर है। हर एक action sequence between kaiju and Jaegers एकदम क्लीन था, मतलब एक्शन में कोई भी कंफ्यूजन नहीं था। क्योंकि जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी बड़े बड़े टाइप के कोई मॉन्स्टर्स या you know machines etcetera लड़ते हैं, जैसे for example Transformer movies etcetera हो गई, या किंग कॉन्ग टाइप की कोई मूवी हो गई, या गॉडजिला टाइप की मूवी हो गई, तो जब एक बड़े बड़े मॉन्स्टर्स की जंग होती है तो ज़्यादातर हमें पता नहीं चलता कि कौन कहाँ पे किस हिस्से पे मार रहा है। तो इस सीरीज में वो सारे एक्शन सीक्वेंसेस एकदम क्लीन है। सीरीज की सबसे अच्छी बात ये थी कि फर्स्ट सीजन होने के बावजूद भी इस सीरीज को बहुत कुछ सेटअप करना था सीरीज की स्टोरी के लिए, बट सीरीज के क्रिएटर ने सीरीज के स्टोरी के साथ ये भी ध्यान दिया कि बीच बीच में बैक टू बैक एक्शन भी हो। सो न सिर्फ हम स्टोरी से कनेक्ट हो पाते हैं, एक्शन को एंजॉय भी करते हैं और स्टोरी में मौजूद हर एक कैरेक्टर से हम कनेक्ट भी हो पाते हैं। सीरीज में हम एक भाई बहन को देखते हैं जो कि एक दूसरे को बहुत मानते हैं, बट जब माँ बाप की बात आती है तो उनके डिसीजंस कॉन्फ्लिक्टिंग होते हैं, which actually makes the series even more interesting. We also have mysterious people and a villain जिनको डाला गया है, जिसकी वजह से एक सस्पेंस और सरप्राइज बरकरार रहता है सीरीज में। जैसा कि हमने मूवीज में देखा कि अचानक से कोई येगर मारा जाता है या फिर अचानक से कोई मॉन्स्टर आ जाता है, कोई काइजू आ जाता है और हमारे येगर्स को मारने लगता है, तो वो सरप्राइज एलिमेंट इस सीरीज ने भी रखा है। सीरीज में अभी के लिए विलन को ज्यादा नहीं दिखाया गया और अल्टीमेटली उनका क्या इंटेंशन था वो भी नहीं दिखाया गया, बट उम्मीद है कि दूसरे सीजन में we will see his ultimate motive and hopefully more dangerous kaijus. और उम्मीद ये भी करता हूँ कि शायद से बहुत सारी चीजें जो कि एक तरीके से क्लिफ हैंगर पे हमें छोड़ दिया गया है, वो सारी चीजें सीजन टू में कवर की जाएंगे और उम्मीद करता हूं कि ये लोग एक साल न लगाए सीजन टू को लाने के लिए, जल्द से जल्दी रिलीज कर दें। ओवरऑल कहूं दोस्तों तो अगर आपने Pacific Rim की दोनों ही मूवीज एंजॉय की हैं तो ये सीरीज एक तरीके से उसका कंटिन्यूएशन है। इस सीरीज को जो कि साढ़े तीन घंटे की है उसे एक मूवी समझ लीजिए, मेरी गारंटी है कि आप इसे एंजॉय करेंगे। सो, इसीलिए इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं इस सीरीज को रेट करूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। दोस्तों कहीं मत जाइए क्योंकि वक्त आ गया है नेटफ्लिक्स के गिव अवे के क्वेश्चन का। क्वेश्चन पूछने से पहले मैं हमेशा की तरह बताना चाहता हूं कि हमारे सारे पिछले वीडियो के जितने भी नेटफ्लिक्स के गिव अवेज के विनर है वो या तो हमारे ऑफिशियल INSTAGRAM पेज पर या फिर हमारे ऑफिशियल यूट्यूब कम्युनिटी पेज पर ही पोस्ट किए जाएंगे। So do not forget to check our pages out, क्योंकि विनर्स जो है रैंडमली अनाउंस किए जाएंगे, कभी भी अनाउंस किए जाएंगे और विनर्स को अनाउंसमेंट के 24 घंटे के अंदर हमसे कांटेक्ट करना है, वरना उनका गिव अवे जो है नल एंड वॉइड हो सकता है। और इस वीडियो के गिव अवे का सवाल भी बहुत सिंपल है। इस सीरीज में भाई बहन जो है जो येगर को चलाते हैं उस येगर का नाम क्या है, उस नाम को आपको कमेंट में मेंशन करना है। कमेंट के आगे इस सीरीज का नाम ऐड कर देना है और उसके आगे लगा देना है वर्ड featflix, और ध्यान रहे कोई भी हैशटैग यूज नहीं करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये सीरीज रिव्यू पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे मूवी और सीरीज रिव्यूज पसंद आते हैं और उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे गिव अवेज भी पसंद आते हैं। और अगर आप चाहते हैं हम ऐसी series reviews, giveaways etcetera लाते रहें डेली, तो प्लीज हमारे चैनल को सपोर्ट करना ना भूले, सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay home, stay safe.